कि हमारा कुछ भी एक भी पॉइंट छूटने वाला है, कुछ भी नहीं छूटने दिया जाएगा। चलिए सर, यहां पे देखिए आप, सबसे पहले मैंने बोला कि मिस्टर एक्स है, उसने एक एसेट परचेज किया रुपीस टेन थाउजेंड या वन लाख का खरीदा था एक चार दो हजार पंद्रह में, और इस एसेट्स को इसने सोल्ड कर दिया। सोल्ड कब किया सर? इसने सोल्ड किया इकतीस तीन दो हजार बाईस में। दो हजार बाईस में कितने का बेच दिया सर? बीस लाख रुपए का बेच दिया। ठीक है, बड़ा सिंपल सा है। और बेचने के पीछे लॉजिक क्या था? जो मिस्टर एक्स था वो इस घर में रह के परेशान हो गया था, आस पड़ोस के माहौल से परेशान हो गया था, उसने ये घर बेच दिया है। और इसने क्या करा सर, अभी फिलहाल के लिए ये कहाँ रह रहा है मैं बता देता हूँ। ये अभी फिलहाल के लिए मान लेते हैं जो रह रहा है वो दिल्ली में रह रहा है, दिल्ली के अंदर ये रहता है, सपोज करो ये रानी बाग में रहता है, रानी बाग में। और सर दिल्ली से ये बेच के सोच रहा है कि हम किसी अच्छे जगह पे चले जाएं, और ये जाना चाहता है, मान लेते हैं जीके ग्रेटर कैलाश में ये जाना चाहता है, और वहां पे इसने एक प्रॉपर्टी ले भी लिया है। और प्रॉपर्टी मैं एक अजम्पशन ले रहा हूं, देखो वहां बीस लाख की प्रॉपर्टी तो है नहीं, लेकिन मैं बोल रहा हूं कि उसने एक उन्नीस लाख का प्रॉपर्टी वहां पे खरीद लिया है रहने के लिए। तो सर ये कहानी है इसके पीछे की, लेकिन मुझे कहानी का आंसर नहीं जानना, मुझे जानना है कि यहाँ पे capital gain होगा कितने का। तो आप फटाफट से इंडेक्सेशन लगा के, जैसे आपको सिखाया था मैंने, अब कौन बताएगा, मैं दो मिनट का वक्त दूंगा और आपको capital gain यहां मुझे बताना है जस्ट कि सर capital gain कितना होगा। अरे फटाफट से capital gain, बस मैं जानना चाहता हूं capital gain, क्योंकि कुछ स्टार्ट करने से पहले हम कुछ बातों पे ध्यान रखेंगे। बताइए फटाफट capital gain क्या होगा। सर नो capital gain, बच्चे कह रहे हैं सर capital gain ही नहीं होगा। अच्छा, मतलब कम आ गया कि ज्यादा मैंने कुछ, चलिए मैं थोड़ा महंगा बेच दूं क्या, तब हो जाएगा ना। शायद मैंने लगता है अपना घर सस्ता बेच दिया है इसलिए नहीं आ रहा है। मैं थोड़ा महंगा बेचता हूं पचास लाख का, चलिए अब तो हो जाएगा पचास लाख का। शायद मेरा एग्जाम्पल थोड़ा गलत हो गया, कोई बात नहीं, मैं पचास लाख रुपए का अपना घर बेच रहा हूं अब। अब बताइए अभी भी बच्चे कह रहे हैं नो, अभी भी नहीं आएगा, ऐसा क्या हो गया? मुझे अब शायद मेरे हिसाब से कुछ बच्चों ने अगर थोड़ा बहुत, मैं पता है क्या, इस कहानी की मैं बात ही नहीं कर रहा सर, ये कहानी है ही नहीं, ये कहानी तो मैंने इसकी मजबूरी बताया है, इसको आपको कंसीडर नहीं करना है निकालते टाइम पे। आपके सामने सिर्फ यही सवाल है, इसकी कहानी की मजबूरी मैंने बताई है, अभी मजबूरी को आप इनकॉर्पोरेट मत करिए, सिर्फ मुझे इसके हिसाब से बताइए। बच्चे कह रहे हैं सात मंथ, सात महीने हुए यहां से, पंद्रह में खरीदा है सर, सात महीने कैसे से हुए? अभिषेक ने निकाल दिया सैंतालीस लाख उनतीस हजार साठ रुपए। कुछ बच्चे अठारह लाख बता रहे हैं, कितने आ रहे हैं बताइए? आपके सामने इसलिए मैंने इंडेक्सेशन भी रखा है, बताइए, आपके सामने इंडेक्सेशन भी रखा है सर। चैप्टर स्टार्ट होने से पहले थोड़ा सा तो पता चले, जल्दी बताइए, मैं आपका इंतजार कर रहा हूं, वेट कर रहा हूं। कीर्ति का जवाब आया है अड़तालीस हजार पिछहत्तर अड़तालीस lakh seventy eighty forty eight lakh seventy five thousand one ninety seven. अलग अलग बच्चों का आंसर आ रहा है, मैं भी करके देखना चाहूंगा, फिर भी आपको जल्दी जल्दी बता दें। चलिए अब मैं बता देता हूं, मैं भी कैलकुलेट कर लेता हूं। सबसे पहले सर सेल्स, और सेल्स की हम बात करें तो मैंने बेचा है पचास लाख का, माइनस कुछ तो है नहीं, तो सर यही आ जाएगा नेट सेल कंसिडरेशन पचास लाख, माइनस कर देंगे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, तो सर एक लाख, और सर खरीदा है मैंने दो हजार पंद्रह सोलह लगेगा, तो दो हजार पंद्रह सोलह देखिए यहां पे दो सौ चौवन टू फिफ्टी फोर, और मल्टीप्लाई किससे करेंगे सर, मल्टीप्लाई हमें करना है किससे, मल्टीप्लाई कर देते हैं यहां पे हमारा करंट ईयर तीन सौ सत्रह। बताइए इस सवाल को सॉल्व करके क्या आया?
एक लाख चौबीस हजार आठ सौ तीन आया। अब देन इसको माइनस कर देंगे तो माइनस करने के बाद क्या आया? Forty eight lakh seventy five thousand one ninety. अब देखिए यहाँ पे हर बच्चों का अलग आ सकता है, किसी का 183 आ सकता है, 150 आ सकता है, 205 आ सकता है, तो अप्रॉक्स है ये, ठीक है ना, क्योंकि पॉइंट की वजह से होगा, अप्रॉक्स है ये, पॉइंट की वजह से रहेगा ये। शॉर्ट टर्म capital gain है ये या ना सर? ये शॉर्ट टर्म क्यों होगा? देखिए आपको लॉन्ग टर्म के लिए कितने महीने काउंट करना है? 24 महीने। क्या 15 से लेके 22 तक 24 महीने हो रहे हैं? बहुत ज्यादा हो रहे हैं 24 महीने से, तो आपका क्या होगा ये? लॉन्ग टर्म। कौन सा capital gain होगा? लॉन्ग टर्म। समझ में आई बात आपको? कहानी अब स्टार्ट करते हैं। यहां तक किसी को डाउट है तो हम आगे बढ़, अगर डाउट नहीं है तो हम आगे बढ़ जाएं, क्योंकि यहीं से मेन पॉइंट मुझे स्टार्ट करना है। आज का जो बहुत मेजर पार्ट रहेगा, थ्योरेटिकल बोल लो, प्रैक्टिकल बोल लो, व्हाटएवर नेम कॉल कर लो आप। बस एक सवाल में सर थ्योरी कितने, अरे अभी ये सारी बातें करने का वक्त नहीं रहा कि थ्योरी कितने का है, ये कितने का है, सारी चीजें हर क्लास में बताई जाएगी। थ्योरी वाले सेक्शन में भी मैं तीन चार चैप्टर हो जाए तो मैं आपके लिए पूरा बताऊंगा कि इसमें से इतने मार्क्स का ये आएगा, इसमें से इतने मार्क्स का ये आएगा। अभी सिर्फ आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पूरे चैप्टर की जान करवाने वाला हूं मैं आज, जो कि मान के चलो एक तरीके से अगर जिसको ये वाला टॉपिक नहीं आता ना, जैसे एचपी है, मैं पीसीपी छुड़वा दूं आपको, आता क्या है आपको? फिर कुछ नहीं आ रहा पीसीपी में। सेम आज वाला ऐसा ही है, अगर आज वाला पॉइंट आपने छोड़ दिया तो क्या आता है? कुछ नहीं आता capital gain में, सारा चीज। तो आज इस पे बस आ, आ, फोकस करना है हमें। सर capital gain के बस खत्म कर देंगे, चिंता मत करो आप, चिंता ज्यादा कर रहे हो, काम नहीं कर रहे।
यस, bcom प्रोग्राम में पीजीबीपी भी आएगा। अब देखो कमेंट पे मैं ध्यान नहीं दे रहा, बच्चे आ, मतलब इधर उधर का सवाल ज्यादा पूछ रहे हैं, मेरे सवाल का जवाब ही नहीं दे रहे कि भाई आपको ये आया या नहीं आया समझ में। यहां तक आ गया तो आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब आपको ध्यान से सुनना है मेरी बातों को। अब देखो ये जो हमारे सामने जो पर्सन है, आ, मेरे पास नहीं है कि इसकी, नहीं मेरी की है ये। तो अगर हम बात करें ना, तो ये जो व्यक्ति है, किस व्यक्ति की मैं बात कर रहा हूं आप भी सोचिएगा। अब मैं इसका टैक्स भी निकाल के दिखाता हूं। सर टैक्स, टैक्स आएगा अड़तालीस लाख पिछहत्तर हजार एक सौ छियानवे। सरकार कहता है सर हम लेंगे ट्वेंटी परसेंट, तो सर ट्वेंटी परसेंट कितने का टैक्स आया बताइए? ट्वेंटी परसेंट टैक्स कितने का आया सर? ट्वेंटी परसेंट आएगा अड़तालीस पिछहत्तर वन नाइन्टी सिक्स का ट्वेंटी परसेंट।
Zero three nine.
सर नौ लाख पिछहत्तर हजार थर्टी नाइन। और नया घर जो ये खरीद रहा है जीके में महंगा कर देते हैं, क्योंकि बेचा महंगा है तो महंगा। अब ये घर प्लान कर रहा है खरीदने का, सर जितने का बेचा उतने का तो खरीद लें, बस शिफ्टिंग तो कर रहा है पचास लाख रुपए का। सरकार ने क्या करा, दस लाख रुपए इसके जेब से झटक लिए, अप्रॉक्स दस लाख। बेचा कितने का मकान? पचास का। इसके जेब में कितने आए? चालीस लाख आए। अब ये इंसान क्या अपने इच्छा से वहां पे जा तो रहा है, लेकिन बहुत मजबूरी में, यहाँ पे इसको रहने का मतलब कि ऐसा एनवायरनमेंट नहीं मिल रहा, आस पड़ोस से झगड़ा होता रहता है, इसलिए इसने सोचा यार यहाँ से बेच के चलो कहीं और ले लेते हैं। तो इसके मन में क्या चल रहा है, इस मकान को बेचे और दूसरी जगह शिफ्ट हो जाए। इस व्यक्ति के मन में बिल्कुल भी एक परसेंट भी ये सवाल नहीं है कि हम मकान को बेच के पैसा कमाएं। इसके मन में ये नहीं है कि हम मकान को महंगा बेच के सस्ता खरीद लें, ऐसा नहीं है। ये मजबूरन कहीं और शिफ्ट हो रहा है और सरकार आप इसके ऊपर टैक्स लगा रहे हो और वो भी बोल रहे हो सर आपका कैपिटल एसेट्स और capital gain लगाएंगे तो एक तरीके से ये तो कभी जा ही नहीं पाएगा दूसरी जगह पे। अगर इसके पॉकेट में चालीस लाख है तो पचास लाख का सामान कैसे खरीदेगा ये? या तो अपनी सारी सेविंग लुटाएगा ये, अगर है नहीं है तो फिर भाई जाएगा ही नहीं, यहीं पे ये लड़ता झगड़ता रहेगा, एक दिन बड़ी दिक्कत हो जाएगी।
तो क्या आपको लगता नहीं कि ये एक प्रॉब्लम है? अगर कोई घर अपना बेच रहा है किसी रीजंस की वजह से कहीं और जा रहा है तो सरकार को उस पर capital gain नहीं लेना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। तो सरकार से सभी ने रिक्वेस्ट किया और गवर्नमेंट से बोला सर ये जो आप टैक्स ले रहे हैं ना, इस टैक्स के ऊपर capital gain अगर नहीं लगता तो ये इंसान शायद बहुत इजीली कहीं दूसरी जगह ट्रांसफर हो जाता। सरकार ने बोला बात तो ठीक है। उन्होंने कहा चलो हम कुछ प्रोविजन लेके आते हैं, हर किसी के लिए कुछ ना कुछ प्रोविजन लेके आएँगे। प्रोविजन क्या कहा कि अब आगे से कभी भी ऐसा केस हुआ ना कि कोई व्यक्ति घर बेच के अपना एक घर खरीद ले, घर को बेचकर एक घर खरीदता है कोई भी पर्सन, घर को बेच दिया और घर खरीदता है, रेजिडेंशियल बेचता है और रेजिडेंशियल खरीद लेता है, कमर्शियल की बात नहीं हुई, रेजिडेंशियल बेच के रेजिडेंशियल खरीद लेता है। तो हम ऐसा करेंगे, उसका capital gain ये है और जितने का घर खरीदेगा ना वो यहाँ पे माइनस कर देंगे हम सेक्शन 54 सीरीज के अंदर डिडक्शन। जैसे मान लो इसने 50 का खरीदा है, इसका capital gain बन रहा था 48, तो मैंने बोला जा भाई मिस्टर एक्स तेरे को माफ किया, तेरा capital gain कर दिया जीरो, अब तो कोई समस्या नहीं है, क्या ये capital gain भरेगा अब? मैंने बोला अगर आपने घर बेच करके कोई घर खरीदा है, capital gain हुआ एग्री, लेकिन जितने का आपने घर खरीदा है वो आपका माइनस करने दे देंगे, लेकिन यहाँ पे कंडीशन के जितना capital gain है वो या जितने का घर खरीदा है। तो देखा जाए तो इसका टैक्स बन रहा था अड़तालीस लाख सेवन, आ, पचहत्तर हजार एक सौ छियानवे रुपए। इसने घर तो 50 का खरीदा है, गवर्नमेंट ने बोला तूने घर लिया है, तेरा इंटेंशन ये नहीं है पैसा कमाना, तो हम एक काम करते हैं जितने का घर लिया तेरा माइनस करने देते हैं, लेकिन माइनस करेंगे तो नेगेटिव में चले जाएगा, ऐसे तो हमारा नुकसान होगा, तो जितने का था वही माइनस करेंगे और तेरा टैक्सेबल इनकम कितना कर दिया capital gain में जीरो। जैसे ही मैंने तेरा टैक्सेबल इनकम जीरो किया capital gain में, वैसे ही क्या हुआ कि तू अब कहीं भी शिफ्ट हो सकता है इजीली, मुझे टैक्स देने की अब जरूरत नहीं है। अब वो 50 लाख का घर खरीद लेगा। तो यहाँ पे गवर्नमेंट एक सेक्शन लेके आता है जिस सेक्शन का नाम और जिस सेक्शन का नंबर है, हम एक एक सेक्शन को देखेंगे। सेक्शन है 54। सर सेक्शन 54 की सीरीज करेंगे। सेक्शन 54 क्या कहता है? If purchase, if capital gain arise from residential house property, is capital gain arise residential house property, then, then deduction allowed if purchase new house. ये सारी बातें मैं रफली लिख रहा हूं, ये सारी बातें लिखी लिखाई आपको मिल जाएगी, बस अभी पहले आपने कॉन्सेप्ट समझना है। सरकार ने कहा भाई एसएससी, अगर कोई व्यक्ति आज के बाद, कोई व्यक्ति आज के बाद कोई भी घर बेच के कहीं और शिफ्ट हो रहा है और वहां दूसरी जगह वो घर खरीद लेता है, तो हम क्या करेंगे, जितना capital gain हो रहा है घर बेचने की वजह से उसमें से हम माइनस कर देंगे। मतलब सर इस व्यक्ति की कहानी देख लो आप, ये अपना घर बेच के कहीं और शिफ्ट हो रहा था तो उसका capital gain हो रहा था, तो सरकार ने बोला अगर कोई नया घर खरीदोगे तो हम क्या कर देंगे, उसका अमाउंट जितना भी है वो माइनस कर देंगे, ताकि आपका इंटेंशन नहीं है कि आप पैसा कमाना, सिर्फ इसलिए। सर साथ के साथ जब ऐसा वर्ड बोला गया तो यहां एक प्रॉब्लम क्रिएट हुआ। प्रॉब्लम क्रिएट ये हुआ कि जो घर है वो खरीदना कब है, कब आपको ये घर खरीदना है, क्योंकि एक घर खरीदने का डिसीजन ना काफी लंबा समय ले लेता है। घर खरीदने का डिसीजन लंबा समय लेता है। आपको बोल दूं मैं कि घर खरीदना है तो आप बहुत जगह प्रॉपर्टी देखोगे, जब पसंद आएगा तो लोगे, उसमें साल भर भी लग सकता है, दो साल भी लग सकता है, टाइम तो लगेगा। आपने 2020 के अंदर घर बेचा है तो 2020 में सीजी कैलकुलेट होगा। आपको घर खरीदने में दो साल लगने वाले हैं, आप घर नहीं खरीद पा रहे तो 2020 में तो आप घर नहीं खरीद पाए, नहीं खरीद पाए ना घर, तो 2020 में तो आपका capital gain लग जाएगा। तो पब्लिक ने कहा सर अगर ये प्रोविजन में थोड़ा चेंजेस किया जाए, इस प्रोविजन में क्या इंप्लीमेंटेशन करिए कि हम जब घर बेचे ना तो हमें कुछ समय भी दीजिए उस घर को खरीदने का, नहीं तो होगा क्या, हमें से एक साल बीत जाएगा, हम ढूंढते रहेंगे जल्दबाजी में, फिर ऐसी जगह घर ले लेंगे, फिर अगली बार वही कहानी हो जाएगी। गवर्नमेंट ने कहा ठीक है भाई, तेरा जो भी पैसा तूने capital gain डिपो, जो भी पैसा तूने यहां पे करा है, मान लेते तूने पचास लाख रुपए का घर बेचा है, तुझे समय चाहिए तो इस पैसे को जमा कर, इस पैसे को जमा करो, डिपॉजिट करो। सर कहां डिपॉजिट करना है? गवर्नमेंट ने बोला हम बताएंगे। अगर तूने ये पैसा डिपॉजिट कर दिया तब भी हम तुझे डिडक्शन दे देंगे। बोला गया कि इस पैसे को डिपॉजिट करो capital gain Capital gain deposit account में। सर ये कैसे बनेगा? आपको कहीं नियर बाय बैंक में जाना है और बैंक में जाके एक बोलना है कि हमें capital gain deposit account खुलवाना है और अब वहाँ पे पैसे जमा कर दो। तो हम ऐसा करेंगे ना, 2020 के अंदर तेरा सबसे पहले तो निकाल देंगे, मान लेते हैं सेल्स तूने किया आ, एक करोड़ का और तेरा परचेज था सपोज कर 50 या 60 लाख का, तेरा capital gain कितना आ गया सीजी 40 लाख। अब तू सीजी एक करोड़ तेरे पॉकेट में है ना, तो एक करोड़ में से कितने अमाउंट तूने जमा करवाए? उसने बोला कि मैंने सत्तर लाख रुपए जमा करवा दिया, सत्तर का खरीदना है। तो बोला ठीक है सर, तूने डिपॉजिट कर दिया तो हम आपको डिडक्शन दे देंगे 54 के अंदर, और डिडक्शन अभी 54 नहीं, हम तुझे अभी पूरे पे टैक्स देने के लिए नहीं बोलेंगे, तुझे डिडक्शन मिल जाएगा पूरे 40 लाख का, और तुझे टैक्स कितना देना है। यानी सर बात कुछ समझ में नहीं आई, एक करोड़ का सेल किया, साठ लाख का खरीदा, मतलब का खरीदा था तो चालीस लाख की इनकम, अब पैसे ये लेके घूम रहा है, कितने पैसे लेके घूम रहा है अपने पॉकेट में? एक करोड़। परचेज पहले किया था, आप सीजी कैसे निकालोगे? पहले कितने का खरीदा था? एक करोड़ का, सॉरी बेचा कितने का भी? एक करोड़ का, और पहले कितने का खरीदा था? सीजी कितना आया? चालीस। तो आपके पॉकेट में कितने पैसे लेके घूम रहे हो? वन सीआर है मेरे पॉकेट में, सोच रहे हैं घर खरीदेंगे खरीदेंगे खरीदेंगे, रिटर्न फाइल करने की डेट आ गई। अगर रिटर्न फाइल करने से पहले खरीद लोगे तो टेंशन नहीं है, तब तो माइनस कर देंगे हम, लेकिन रिटर्न फाइल करने की डेट आ गई, हमें इनकम टैक्स ऑफिसर को जवाब देना है, हमें बताना है अपने इनकम का डिटेल। तो ऐसे सिचुएशन में मैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में जाऊँगा तो बोलूँगा भैया अभी घर नहीं खरीदा, तो गवर्नमेंट ने बोला घर नहीं खरीदा तो पैसे जमा किए, अगर मैंने पैसे नहीं जमा किए होंगे तो मुझे चालीस लाख पे सीधा बीस परसेंट आठ लाख रुपए टैक्स देना होगा। लेकिन अगर मैं बोलूँगा सर घर ही नहीं मिल रहा, आप बोल रहे हो इतनी जल्दबाजी थोड़ी ना कर सकते हैं, किसी ने हो सकता है इकतीस मार्च को ही बेचा हो, एक दिन में खरीद लेगा घर वो, समय तो चाहिए, और एक दिन बाद ही कितने कौन सा साल आ जाएगा, नेक्स्ट ईयर आ जाएगा। तो उसने बोला सर समय तो चाहिए, तो बोला समय चाहिए तो हम दे तो रहे हैं, तू जा डिपॉजिट कर। इसने क्या करा, यहाँ पे जाके सिर्फ तीस लाख रुपए जमा कर दिया। फॉर एग्जाम्पल मैं थोड़ा चेंज कर रहा हूँ, इसने कितना जमा कर दिया, बोला भैया तूने तीस जमा किए ना तो तुझे डिडक्शन कितना देंगे यहाँ से, तीस लाख, तुझे तब भी दस लाख पे क्या करना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन उसने बोला सर ये तीस लाख वाला फड्डा क्या है, मैं अगर चालीस जमा करता तो क्या होता? बोला फिर मैं तुझे चालीस माइनस करने के लिए दे देता और तुझे तेरा टैक्स बनता। बोला सर अगर मैं पचास करता तो क्या होता, माइनस में चले जाता क्या? बोला नहीं नहीं नहीं, पचास करता तो मैक्सिमम लिमिट यही रहता और तुझे टैक्स हम जीरो करने के लिए बोल रहे हैं, हम ये नहीं बोल रहे कि तू हमसे पैसे ले ले।
यानी सर यहाँ पे जमा करवाना है पैसा। बोला चलो ये बात भी ठीक है, अच्छी कहानी आई कि अगर हमने घर बेच के और घर खरीदा है, अगर उसी टाइम खरीद लिया तो तो माइनस करना अलाउड है, लेकिन थोड़ा भी डिले हुआ तो पैसे को जमा करा देंगे कहाँ पे जाके, capital gain डिपॉजिट के अंदर, वहाँ ब्याज वगैरह भी मिलेगा। एक व्यक्ति आया और उसने बोला सर आप इस बात की बात कर रहे हैं, उसने कहा कि सर मैंने एक अपना घर था, इस घर को मैंने बे, बेच दिया वन सीआर का और इसको मैंने परचेज किया था सर सिक्सटी लाख का, तो मेरा capital gain आपने बता दिया फोर्टी लाख का। मैं एक करोड़ से ज्यादा महँगा बजट करके चल रहा हूँ कि एक बहुत बड़ा घर बनाने वाला हूँ अपने रहने के लिए, इस छोटे घर में मेरा नहीं था तो मैं बेच के जा रहा हूँ। मैंने capital gain डिपॉजिट में अभी जमा नहीं कराया, अभी सिर्फ मैंने घर बनवाने में सिर्फ और सिर्फ मैंने कितने लगाए हैं सर, अभी मैंने सिर्फ लगाए हैं घर बनवाने में दस लाख ही लगाए, क्योंकि एकदम से ऐसा थोड़ी है। एक तो है कि बना बनाया घर खरीद लिया तो ठीक है, बनवाने की बात चल रही है तो बनवाने में तो सालों साल लग जाएँगे। तो सर बनवाने में कितना पैसा लगेगा अभी तो नहीं बता सकते, जब पूरा घर फिनिश्ड होगा तब बताएँगे। तो अब बताइए मैं कितना माइनस करूँ, अभी मेरे सिर्फ दस लगे तो मैं दस ही माइनस करूँगा क्या? गवर्नमेंट ने कहा रुक जाओ, आपका भी समस्या का सॉल्यूशन है, आप पैसे को जमा करिए सीजी में, यानी capital gain डिपॉजिट में। जितना capital gain डिपॉजिट में जमा कर लेंगे आपको यहाँ से माइनस करने के लिए हम अलाउड कर देंगे, लेकिन हमारा शर्त यह है कि ये घर जो बना रहे हो ना, ताजमहल मत बना देना, तीन साल के अंदर अंदर बना के दिखाना है आपको, यानी तीन साल के अंदर कंस्ट्रक्शन करके देना है। अगर तीन सालों तक आपके पैसे सीजी में पड़े रहे ना तो हम मान लेंगे आपका इंटेंशन ही नहीं था घर बनाने का, और हम आपका पूरा का पूरा उठा के टैक्सेबल कर देंगे उसको। यानी अगर कोई भी पैसा आपने capital gain डिपॉजिट में करवाया है तो सर बनाने के लिए आपको वक्त दिया गया, कितना वक्त दिया गया है, तीन साल। तो सर पिछले एग्जाम्पल में भी तो जमा करवाया था, वहाँ पे हमने बनवाया नहीं था, खरीदा था। तो बोला खरीदने के लिए ज्यादा टाइम नहीं चाहिए, दो साल। यानी सर आपने घर बेचा, capital gain अराइज हुआ, आपको घर खरीदने के लिए वक्त चाहिए, तो सर आप capital gain डिपॉजिट में रखिए और अपने income tax के लिए माइनस कर लीजिए, और माइनस करने के बाद फिर फर्दर दो साल के अंदर घर खरीद लीजिए। अगर दो साल से डिले होंगे तो जो आपने माइनस किया है वो उठा के टैक्सेबल कर देंगे आगे। लेकिन अगर बनवाने का केस है तो आपको कितना, तीन साल।
एक और पर्सन आया, उसने बोला सर ये कहानी समझ में आ गया, बनवाने के लिए भी टाइम मिल गया, खरीदने के लिए भी टाइम मिल गया, और उस साल में कर ले तो आप क्या दोगे टाइम, मुझे तो उस साल खरीद ही लिया। लेकिन व्हाट अबाउट, मैं प्लानिंग करके चलता हूं, मैं बहुत प्लानर हूं, मैंने एक साल पहले पहले घर खरीदा, फिर मैंने घर बेचा, अब उसका भी कोई बेनिफिट है तो बताओ, क्योंकि मैं प्लान कर रहा हूं कि मैंने सोचा यार अभी अगर घर बेच दिया तो कहां जाऊंगा किराए पे, तो पहले एक काम करते हैं घर खरीद लेते हैं, पैसे पड़े हुए हैं, एफडी कर रखे हैं, उसको तोड़वा के घर खरीदते हैं, वो घर खरीदेंगे, ये बेचेंगे और वहां शिफ्ट हो जाएंगे। हो सकता है ना ऐसा, क्योंकि आप मकान अगर किराएदार हो तो पहले मकान ढूंढ लोगे तब खाली करोगे या खाली करके ढूंढोगे? पहले ढूंढोगे, अगर खाली करके ढूंढोगे तो रोड पे ही रहना पड़ेगा फिर तो। तो गवर्नमेंट ने बोला बात तो सही है ये। फिर गवर्नमेंट प्रोविजन में एक और लाइन ऐड करता है कि अगर किसी ने एक साल पहले भी घर खरीदा हो, ऐसा नहीं कि आपने पचास साल पहले खरीद लिया हो, इतनी लंबी प्लानिंग नहीं, अगर आपने एक साल बिफोर भी कोई घर खरीदा हो तो उसको भी डिडक्शन देने के लिए तैयार हैं। और सर ये सारी डिडक्शन कहां मिलेगा? सेक्शन चौवन के अंदर, सेक्शन 54, सिर्फ 54 और कुछ भी नहीं है। कहां मिलेगा? सेक्शन। अब लोगों ने क्या करा, इसका सरकार ने बताया सिंपल प्रोविजन था, अब लोगों ने इसका गलत फायदा स्टार्ट कर दिया। अब जब गलत फायदा उठाना स्टार्ट कर दिया तो उसमें सरकार को कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाने पड़ गए। सिंपल सा प्रोविजन क्या था, घर आपने बेचा है रेजिडेंशियल और आपने घर खरीदा है वो भी रेजिडेंशियल, तो माइनस कर दीजिए, आपको capital gain नहीं देना होगा। लेकिन अगर आप बनवाने के लिए आप वेट करते हैं तो तीन साल का वक्त आगे दे दिया गया है पैसा, लेकिन पॉकेट में नहीं होना चाहिए, कहां पे होना चाहिए? Capital gain. और अगर आप नया घर प्लान कर रहे हैं खरीदने के लिए तो दो साल में भैया खरीद लेना। और अगर आपने एक साल पहले भी खरीद रखा है तो वो भी अलाउड होगा, और उसी साल खरीदा तब तो है ही है डन, तब तो कोई दिक्कत वाली बात। Capital gain डिपॉजिट में से पैसा कंस्ट्रक्शन वाले तीन साल में निकाल लेना और बिना कंस्ट्रक्शन वाले दो साल में निकालने जरूरी हैं। और उससे पैसा निकाल के अगर पार्टी वार्टी कुछ भी कर लिए तो फिर टैक्सेबल हो जाएगा। पर्पस सिर्फ घर खरीदना ही होना।
सर ये कैसे पता चलेगा कि उन्होंने सिर्फ उन्हें घर खरीदने के लिए पैसे यूज
वो देखो सिंपल सी बात है, income tax वाले तो आपके ऊपर इल्जाम लगा देंगे कि आपने घर नहीं खरीदा, प्रूफ करना आपकी जिम्मेदारी है। वो तो इल्जाम लगाएंगे, प्रूफ आपको करना होगा। income tax का नोटिस आता है ना, तो नोटिस का मतलब क्या है, भाई तेरे पास पांच करोड़ की इनकम है, तो हम घबरा कैसे जाते हैं, अगर है तो घबरा रहे हैं, नहीं है तो भाई है ही नहीं हमारे पास इनकम, तो प्रूफ करना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अब यहां पे लोगों ने फायदा क्या उठाने लगा, लोगों ने फायदा क्या उठाया, उसने बोला यार सरकार ने घर लेने के लिए बोला है, मैंने क्या करा, एक करोड़ का मकान बेचा और अपने रहने के लिए सिर्फ बीस लाख का मकान खरीद लिया।
अस्सी लाख बचा लिए। और इसने कहा कि एक और मकान खरीद लेते हैं, तीस लाख का मकान खरीद लिया, बोला एक और मकान खरीद लेते हैं, मैंने पचास लाख का मकान खरीद लिया, बोला अलग अलग मकान हमने खरीद लिए और ये सारे मकान जो खरीदे हैं ना इस पे किराएदार लगा दिए, एक में रह रहे हैं और किराएदार। तो यहाँ पे उसने टैक्स बचाने की कोशिश करी और इनकम कमाने की कोशिश करा। इंटेंशन ये था कि महँगा घर बेच देते हैं, एक सस्ता अपने रहने के लिए ले लेंगे, बाकी किराए पे चढ़ा देंगे। लॉ में यह था कि अगर आप कोई घर खरीदते हो तो आपको डिडक्शन करना अलाउड है। तो यहाँ पे क्या था, सिंपली इस व्यक्ति की मैं थोड़ी सी कहानी बताऊँ तो सर एक करोड़ का सोल्ड किया इसने और इसका परचेज पहले से था, मान लेते हैं कि सिक्सटी लाख, तो चालीस लाख का बेनिफिट था और इसने सारे घर में पैसे में लगा दिया और ये चाह रहा था कि मैं चालीस लाख यहाँ से माइनस करके अपना टैक्स क्या कर दूँ, जीरो कर दूँ। ये चाह रहा था, इसका इंटेंशन ये था। लॉ ने बोला भैया तू ना ज्यादा से ज्यादा दो घर खरीद सकता है, इससे ज्यादा घर खरीदेगा ही नहीं। रिस्ट्रिक्शन लगा दिया, दो घर खरीद सकता है, इससे ज्यादा नहीं खरीदेगा। हालाँकि यहाँ पे तेरी टैक्सेबल इनकम चालीस लाख बन रही है, लेकिन लॉ ने क्या कहा, तू कितने घर खरीद सकता है, सिर्फ कोई भी दो घर हम कंसीडर कर लेंगे, वो तेरे ऊपर दे दिया मैंने कौन सा घर खरीदेगा। लेकिन capital gain बहुत ज्यादा अमाउंट का भी होता है। कुछ घर ऐसे भी होते हैं जो कि हजारों करोड़ रुपए के भी बिकते हैं, तो वहाँ पे capital gain मान लो अगर पाँच सौ करोड़ रुपए है तो पाँच सौ करोड़ का बीस परसेंट कितना होगा, सौ करोड़, सिर्फ टैक्स, उसके ऊपर सेस वेस तो हटाई दो। तो गवर्नमेंट ने बोला ये प्रोविजन सिर्फ गरीबों के लिए है, अमीर के लिए नहीं ला रहे हम। उसने बोला ये प्रोविजन गरीबों के लिए है, आप घर को बेच के जो नया घर खरीदेंगे ना वो दो करोड़ से ऊपर का नहीं होना चाहिए। अगर नया घर, न्यू वाला हाउस जो आप खरीदने जा रहे हैं, अगर वो टू करोड़ रुपीस से ऊपर का हुआ तो हम आपको यहाँ डिडक्शन नहीं करने देंगे। मैं एक क्वेश्चन भी लूँगा और सारी चीजें समझाऊँगा। पहले एक बार इस पूरे, अ, थ्योरी को समझिए कि सर अगर कोई भी इंडिविजुअल हुआ तो बोला गया सर आपको capital gain के अंदर डिडक्शन मिलता है, कौन से में मिलेगा, सेक्शन फिफ्टी फोर में। सर क्या बेचना है, सर घर बेचना है। सर क्या खरीदना है, घर खरीदना है। कितने घर खरीदने हैं, दो। कब खरीद लेने हैं, या तो सर तीन साल बाद बनवाना या फिर दो साल बाद खरीदना या एक साल पहले खरीद लेना। कितने रुपए तक का अलाउड है, सिर्फ टू करोड़, दो करोड़ से ऊपर का हुआ तो डिडक्शन।
एक व्यक्ति ने क्या करा, घर लिया और घर यहाँ नहीं ले रहा, बोल रहा है मैं इंडिया के बाहर लूँगा। लॉ में तो यही लिखा है कि हम घर खरीदने के लिए बोला गया तो घर कहीं भी खरीद लेते हैं, यूएस में खरीद लेते हैं, कहीं भी खरीद लेते हैं। लॉ ने बोला भैया इंडिया के अंदर प्रोविजन है, आपको घर कहाँ खरीदना होगा, इंडिया के अंदर ही खरीदना होगा। तो ये सारी बातें कहाँ पे लिखी है सर, सेक्शन 50। तो ये मैंने एक ओवरव्यू क्या मैंने पूरा बता दिया है आपको। एक सवाल इसके ऊपर देख लेते हैं तो फिर हमें और ज्यादा क्लियरिटी हो जाएगा कि सेक्शन 54 को किस तरीके से अप्लाई किया जाए। इसको मैं एक समरी बना देता हूँ कि सेक्शन 54 क्या कहता है सर। सेक्शन 54 क्या कहता है? कहता है हु, किसको मिलेगा, इंडिविजुअल। सर capital gain कौन सा होना चाहिए? सर लॉन्ग टर्म वाले पे मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपने 10 दिन पहले घर खरीदा था, बेच दिया, capital gain हुआ, फिर एक घर खरीद लिया, तो शॉर्ट टर्म capital gain पे अलाउड नहीं है। किस पे मिलेगा ये? Long term. Sir what purchase, क्या खरीदोगे? सर आपको खरीदना है residential house. Sir long term capital gain किससे होना चाहिए? From residential house. इसके बाद सर व्हेन परचेज, सर कब परचेज करेंगे? अगर आप खरीद सकते हो बिफोर 1 ईयर और after 2 year and for construction, कितने साल में? 3 साल में हो जाना चाहिए कंप्लीट। सर घर कहाँ खरीदना है? Where? Sir in India. Sir कितने घर खरीदना है? How many? तो सर आपको खरीदना है 2 हाउस, मैक्सिमम है ये। सर कितने का खरीदना है अमाउंट? सर 2 करोड़ रुपए से ज्यादा का नहीं होना चाहिए। ये सारा मैंने चार्ट में बनाया हुआ है, अभी मैं दिखा दूँगा और वो समझ में भी आ जाएगा। बच्चे कह रहे हैं 2 करोड़ गरीब, सरकार तो इसी को मानती है गरीब अभी तो फिलहाल। पहले यहाँ तक देखिए समझ में आया कुछ ये प्रोविजन जो अप्लाई। एक सवाल इसके ऊपर देख लेते हैं फटाफट से, मैं एक सवाल आपको करवाता हूँ ताकि आपको सेक्शन समझ में आता जाए। और बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, इसके ऊपर पूरी थ्योरी आएगी। जितनी मैंने अभी 10-15 मिनट जो भी आपसे बातें करी है, ये पूरा एज इट इज आपको थ्योरी में लिखना है। 6 मार्क्स का या 10 मार्क्स का थ्योरी पूछा ही पूछा जाता है।
Sir capital gain, capital gain. चलिए सवाल आपके सामने है, अभी दिखाते हैं। एक छोटी सी बात आपको बताना भूल गया कि जो नया घर खरीदेंगे उसके ऊपर भी गवर्नमेंट ने रिस्ट्रिक्शन लगाया हुआ है कि सर आपको चार साल तक, तीन साल तक नहीं बेचना। मैं दोबारा रिपीट कर दूंगा, चलिए अभी क्वेश्चन के अंदर कर लेंगे। सर एक छोटी सी बात बताना भूल गया। सर क्या बताना भूल गए कि जो नए वाला घर खरीदा है ना उसको भी तीन सालों तक नहीं बेचना। एक सवाल देख लेते हैं फिर हम थ्योरी पढ़ लेंगे, क्योंकि प्रैक्टिकल देखने के बाद फिर थ्योरी ज्यादा समझ में आएगा हमें। तो चलिए एक सवाल देखते हैं। आपके अभी बुक के ही क्वेश्चन चलेंगे क्योंकि बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट पे है। जिनके पास बुक है गिरीश आहूजा वो बुक में देख सकते हैं, जिनके पास नहीं है सामने क्वेश्चन तो मैं डिस्प्ले करवा ही रहा हूं आपके लिए। चलिए सर सवाल क्या कहता है देखते हैं, क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। कहता है मिस्टर जी है सोल्ड आर रेजिडेंशियल हाउस 28/6/2021 में बेच दिया, और कितने का बेचा इसने सर? 30 लाख का। ही हैड परचेज हाउस 2005 को खरीदा था 5,20,000 का, एंड स्पेंट 270 इंप्रूवमेंट ऑफ हाउस, इसने 2,70,000 खर्च किए इस घर को बनवाने के लिए।
इंप्रूवमेंट के लिए। ड्यूरिंग द 2006 और 7 ही परचेज अ न्यू हाउस 21/10/2021, मतलब सेम ईयर में ही इसने खरीद लिए, यानी दो साल बाद की तो कोई कहानी नहीं है, तीन साल बाद की भी कोई कहानी नहीं है, एक साल पुरानी भी कोई कहानी नहीं है। इसने कब खरीदा है? सेम में। कितने का खरीदा सर? आठ लाख पचास का। This house was also sold, इस घर को भी इसने बेच दिया 2022 में, कितने का? और ही परचेज अनदर हाउस, इसने एक और घर खरीद लिया 2022 में आठ लाख रुपए का। कंप्यूट capital gain फॉर 22-23 और 23-24। पहले तो हम 22-23 का समझ लेते हैं, ठीक है। पहले तो हम 22-23 का समझ लेंगे कि क्या होने वाला है। या मैं इस सवाल को दो पार्ट में कराना चाहूँगा, एक थोड़ा सा, चलिए 22 कोई बात नहीं, बहुत सिंपल ही है, इतना तो हम कर सकते हैं। सर ये हम कर रहे हैं 22-23 असेसमेंट ईयर। सबसे पहले सेल्स, सर कितने का बेचा इसने? 30 लाख। एक्सपेंस है नहीं, तो यही आ जाएगा हमारा net sale consideration less cost of acquisition. Sir खरीदा था इसने पांच बीस का, और कितने का इंडेक्सेशन देखते हैं, 317 तो करंट ईयर का आ, आ ही रहा है। आप चेक करिए सर, कब का चेक करना है? 2004 से 5 का। क्वेश्चन ने बोला है खरीदा था चार, चार नहीं पांच और छह होगा। पांच और छह का आप बताइए फटाफट क्या है। पांच और छह का नहीं पता तो यहां देख लेते हैं। पांच और छह, पांच और छह, एक सौ, सर एक सौ सत्रह है, एक सौ सत्रह। इसको सॉल्व किया जाए, क्या आ रहा है इसको सॉल्व करने के बाद? पांच लाख बीस हजार डिवाइडेड बाय एक सौ सत्रह इंटू में तीन सौ सत्रह, ये आ गया वन फोर जीरो, हाँ वन फोर जीरो, एक बार और आठ, फिर तो जगह बनानी पड़ेगी।
सर यहाँ पे आ गया long term capital gain, long term CG minus कर दें अगर हम इसमें से 30 लाख तो ये आ जाता है हमारा 15 लाख इक्यानवे हजार एक सौ ग्यारह। अरे भूल गया वो तो, इंप्रूवमेंट लेना है, इंप्रूवमेंट तो भूल ही गए sir. Less COI, sir improvement करा था इसने घर में कितने का, 270, और सर 270 में भी यही लगेगा 317। सर किस साल किया है इंप्रूवमेंट इसने, 6 और 7 में। क्वेश्चन में कहता है कि 6 7, तो सर इसका इंडेक्सेशन क्या है बताइए, देखना पड़ेगा भाई अपने साथ, ये तो लेकर चलना है बुक के अंदर, निकाल लीजिए बुक में कितने हैं, 122। आपने 10 ईयर भी ले रखा है सभी बच्चों ने, फिर भी अब 122 निकाल लीजिए फटाफट से, आगे आने वाले क्वेश्चन में जरूरत पड़ेगा। 270 डिवाइडेड बाय 122 इंटू में 317, दैट इज 70 1557। सर अब निकाल लेते हैं capital gain, L T C G sir 30 lakh minus 1408888 minus 70 1557। Sir ये आ गया 88 9555, यानी सर आठ लाख, सर आठ लाख नवासी हजार पांच सौ पचपन, eight lakh eighty nine thousand five fifty five, ये आ गया capital gain. पहले यहां तक देखिए, अभी हमने इसमें जो सीखा है वो अप्लाई नहीं किया, पहले यहां तक बताइए कि आपको समझ में आया या फिर नहीं आया। यहां तक बताइए आपको आया नहीं आया। सर इंडेक्सेशन लर्न करना, बिल्कुल नहीं लर्न करना, इंडेक्सेशन आपको एग्जाम में मिलेगा। यहां तक हर किसी को क्लियर है क्या? अब लॉ कहता है कि अगर आपने एक घर खरीदा है तो आपको हम एग्जेम्पशन देंगे, तो क्या इसने घर खरीदा है सवाल में देखिए, तो जी हां, इसने एक न्यू रेजिडेंशियल हाउस खरीदा है, उसी साल खरीद लिया, यानी हमारा टैक्सेशन कैलकुलेशन चल रहा है 1/4/2020 से लेके 31/3/2021 तक, आ, सॉरी 22-23 का है ना, 21-22 होगा, मैंने डेट थोड़ा सा एक पीछे ले लिया है, ये होगा सर 21 और ये 22। हमें अकाउंटिंग, हमें टैक्सेशन, हमें कैलकुलेशन इस टाइम का करना है। तो अगर इस साल के दौरान में आपने घर को खरीद लिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, तब तो आपके लिए कोई टेंशन ही नहीं है। इस साल के बाद अगर खरीदते हो तो आपको पैसा डिपॉजिट करना होता है। सर कहां डिपॉजिट करना होता है?
इस साल के बाद खरीदते हो तो आपको capital gain डिपॉजिट में करना पड़ता है। और सर अगर आप परचेज करते हो और उस पर्पस के लिए करते हो तो आपको दो साल के वक्त दिया जाएगा। अगर कंस्ट्रक्शन करते हो आपका पर्पस है तो कितने साल का वक्त दिया जाएगा? तीन साल का। और आपने जो नया घर खरीदा है, कंडीशन ये, इसे बेचना नहीं है। कब तक नहीं बेचना है? तीन साल तक। अगर तीन साल के अंदर अंदर इस घर को बेच दिया तो क्या कहानी होने वाला है इस सवाल में दिख जाएगा आपको। तो सर अभी तो इसने बेचा है घर और बेचने के बाद एक नया घर आठ पचास का खरीद लिया है। तो अभी फिलहाल जो दूसरा घर था ना, जो बेचा, जो घर खरीदा इसने, इसे इस साल तो नहीं बेच रहा ये, इसने बेचा है सोलह सात बाईस, और सोलह सात बाईस कौन से साल आ जाता है? अगले साल। अगले साल की देखेंगे कहानी। इस साल में तो बोला सरकार को, जब मैं टैक्स जमा कराने गया तो मैंने बोला सरकार गवर्नमेंट मेरा eight lakh eighty nine thousand five double five का capital gain है और बता रहा हूं मैं आपको इस साल मैंने घर भी खरीद लिया। गवर्नमेंट ने बोला अच्छा घर खरीद लिया तो माइनस कर लो, लेस एग्जेम्पशन कर लो। बोला कैसे? बोला सेक्शन 54 पढ़ के आइए, वहां पे दिया है हमने आपको कितना माइनस करना है। अगर आपने इससे ज्यादा का घर खरीदा है तो इतना ही होगा, इससे कम का खरीदा है तो कम वाला। तो सर आपने घर खरीदा आठ पचास, कम वाला तो कम वाला माइनस होगा। बाकी कितने बच गए आपके? आपके बच गए आठ पचास माइनस करोगे तो थर्टी नाइन। सर अब आपको इसके ऊपर टैक्स देना है, बच नहीं सकते। इसके ऊपर कितना टैक्स देना है? ट्वेंटी परसेंट देके छुट्टी। मैं अभी इस साल में, मैं फ्यूचर नहीं जानता, फ्यूचर तो क्वेश्चन दिखा रहा है हमें, बस मैं अभी इस साल की बात कर रहा हूं, अभी अगले साल में आऊंगा। इस साल में ये कहानी रही होगी, इसके बाद की जो कहानी है ना, जो यहां से बोल रहा है दिस हाउस सोल्ड, इसको आप बिल्कुल भी अभी ना देखें, अभी बस पांच मिनट का टाइम ले, फिर मैं उसको बताऊंगा। यहां से मैंने सिर्फ और सिर्फ ये जो मैं मार्क कर रहा हूं, मैं इसकी कहानी आपको बता रहा हूं। इसके बाद वाली कहानी वो अगले साल की बात करता है, तो अगले साल की बात हम दूसरे टेबल में करेंगे। यहां तक किसी बच्चे को डाउट है तो बता दीजिए फटाफट से। क्लियर है हर बच्चों को? सर ये मेन ये है जो सिखाया है, ये प्रैक्टिकल के अंदर भी अप्लाई होगा और थियोरिटिकल के अंदर भी आएगा। सेक्शन 54 एक्सप्लेन करिए। अब इसके बाद अगले साल गवर्नमेंट ने बोला था भाई इस घर को ना तीन साल तक नहीं बेचना, लेकिन इसने क्या करा, जैसे ही हमारा अगला साल स्टार्ट हुआ एक चार दो हजार बाईस से हमारा अगला साल होगा इकतीस तीन दो हजार तेईस, जैसे ये साल हमारा चल रहा था तो इसी साल में इसने जो ये वाला घर खरीदा था उस घर को इसने क्या करा, बेच दिया। कितने का बेच दिया सर इस वाले घर को इसने? सर इस वाले घर को इसने बेच दिया दस लाख का। सरकार ने बोला था हमने मना किया था तुझे, मना किया था कि तीन साल तक नहीं बेचना, तेरी मजबूरी का मतलब कि तुम्हें क्यों दिया गया डिडक्शन, कि तुम्हारी मजबूरी थी। तो सर मजबूरी ऐसा थोड़ी होता है कि हर छह महीने बाद आ जाए आपकी मजबूरी, कम से कम तीन साल तो रहो आस पड़ोस में, पता चला आप ही बेकार हो, आप ही लड़ रहे हो सबसे और बेनिफिट भी आप ही ले रहे हो, तो ऐसा नहीं हो सकता ना। अगर आपकी प्रॉब्लम है तो आप तीन साल तक तो होल्ड करिए, यानी लॉन्ग टर्म आपको रखना है इसे, तीन साल के बाद आपने बेचना है। सर लेकिन इसने तीन साल के पहले ही बेच दिया, तो अब अगर इसने तीन साल के पहले बेच दिया तो क्या होगा इसके कहानी में, ये देख लेते हैं। सर इसके साथ जो होना है अगले साल होगा, इस साल तो भैया ये डिडक्शन लेके चुपचाप बैठा हुआ है, जो होना है वो अगले साल होना है इसके साथ। अगले साल की कहानी मैं इधर कर देता हूं, इसको इधर शिफ्ट कर देते हैं, सवाल तो दिख ही रहा है, और यहां स्पेस बना के अब मैं जो यहां करने वाला हूं ये कौन सा साल करने वाला हूं, दो हजार तेईस चौबीस। अब दो हजार तेईस चौबीस में फिर जाएगा income tax वाले के पास कि सर मेरी capital gain की कैलकुलेशन। अब देखो कौन था ये, नाम क्या था इसका, मिस्टर जी, और जी जाता है अगले साल, और अगले साल क्या करता है देख लीजिए, कहता है sir sales income tax officer मैंने फिर बेचा घर दस लाख का, और सर मैंने बेचा है इसे तीन साल के अंदर, यानी सर चौबीस महीने के अंदर, तो सर मेरा ये है शॉर्ट टर्म capital gain, क्योंकि देखो कब बेच दिया इसने, बाईस में, खरीदा कब था इक्कीस में, इक्कीस से बाईस में बेच रहे तो बारह महीने के आसपास ही बेच दिया इसने, तो भैया ये है शॉर्ट टर्म। बोला भैया इसके अंदर से ये आ गया हमारा नेट सेल कंसिडरेशन दस लाख, और माइनस मैं कर रहा हूं कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, इंडेक्सेशन तो आप दोगे नहीं शॉर्ट टर्म में, तो मैंने इस घर को खरीदा था कितने का, आठ पचास का, आपको टैक्स चाहिए मैं डेढ़ लाख पे देने के लिए तैयार हूं। और क्या ऐसा हो सकता है एक घर और खरीद लिया, एक बार और दे दो मुझे चौवन वाला डिडक्शन, तो ये भी बच जाएगा मेरा डेढ़ लाख रुपए। क्या ऐसा हो सकता है क्या? गवर्नमेंट ने बोला भाई देख तेरी कैलकुलेशन तो एकदम गलत है, अब हम अपनी कैलकुलेशन बताते हैं क्या होगा, जिसकी भी ये कैलकुलेशन थी पूरी गलत। बोला हम बताते हैं तुझे कैलकुलेशन, क्या गलती सर ये चौवन नहीं दोगे बस इतना ही काटो ना, पूरा क्यों काट दिया, चौवन नहीं दोगे तो चौवन काटो। बोला ये भी गलत है भाई, सही कैलकुलेशन क्या है, सेल है ना, बोला हाँ। शॉर्ट टर्म capital gain निकलेगा, बोला ये भी सही कर रहा है तू, यानी दो हजार बाईस, आ, तेईस चौबीस के लिए निकाल रहे हैं हम, तेईस चौबीस यानी बाईस और तेईस प्रीवियस ईयर। सर तेरी जो सेल्स मानी जाएगी ना, वो सेल्स तो मानी जाएगी तेरी दस लाख की तूने बेचा है, और लेस इसमें से करेंगे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितने का खरीदा था, उसने बोला सर मैंने खरीदा था आठ पचास का। बोला इस आठ पचास का तूने पहले बेनिफिट ले लिया था ना, तो हम मान लेंगे तूने पहले बेनिफिट ले चुका है, तेरी पनिशमेंट है, तूने खरीदा कितने का पता है? जीरो का। अब तेरा capital gain कितना आएगा? यानी अगर तू तीन साल बाद ये बेचता ना, तो एक तो हम तुझे इस पे इंडेक्सेशन भी देते और यहाँ माइनस करने भी देते, लेकिन तूने आठ पचास का पहले एग्जेम्पशन ले चुका है और वो तूने रूल को तोड़ा था, तो पहले तो पिछले साल मुझे क्या पता तू आगे ऐसे करता, तो पहले मैं माइनस ही नहीं करने देता, पहले माइनस किया। अब इस साल हमने क्या करा, जो माइनस करने दिया था वापसी ले लिया, क्योंकि यहाँ वैसे आठ पचास माइनस होना चाहिए था, मैंने इसका माइनस कितना करने दिया यहाँ पे, सपोज करो पहले वो डिडक्शन लेता छह लाख, तो यहाँ हम इसे कितना माइनस करने देते, आठ पचास में से छह माइनस करके सिर्फ और सिर्फ ढाई लाख माइनस करने देते। समझ रहे हो बात को? तो यहाँ पे इसे जीरो माइनस करने देंगे और इसका capital gain क्या होगा, दस लाख रुपए माना जाएगा। और सर कौन सा capital gain होगा, एस टी सी जी। ये हमारा अगले साल का कैलकुलेशन आएगा दो हजार बाईस तेईस। मैं अगेन कहना चाहता हूँ कि मैंने ऊपर सारी डिटेल नहीं लिखा है, क्योंकि मेरे कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ टेन ईयर के अंदर मैंने डिटेल में सारा लिखा है भैया, एसएससी क्या होता है, कैसे लिखते हैं, यहाँ पे ऊपर कैसे लिखा जाता है फॉर द असेसमेंट ईयर या computation of capital gain for mister G for the assessment year this this, और ये पूरा फॉर्मेट सजा के अच्छे से लिखना है। सर यहाँ नोट डालना जरूरी है। नोट किसके लिए है, सेक्शन 54 के लिए। नोट क्या देंगे, if any assessee sold any residential house and purchase residential house within a year then exemption will be allowed under section 54। यहां पे नोट देंगे in case of assessee sold any purchase residential house within a 3 year then exemption will be cancelled. तो यहां पे एग्जेम्पशन क्या हो गया इसका, कैंसल्ड हो गया। इस सभी के नोट मैंने 10 ईयर में दो दो लाइनर है लिखे हुए हैं प्रॉपर तरीके से, जो आपको एग्जाम में लिख के आने। किसी भी सॉल्यूशन को देखोगे तो उसका यही रहेगा। सर एक बार और, ठीक है अभी एक बार बताते हैं, चिंता मत करो, पहले आप एक बार देखो, थोड़ा सा वक्त लो, थोड़ा सा टाइम लीजिए।
हाँ, तीन साल बाद डेफिनेटली अगर बेचेगा और तीन साल बाद जब ये खरीदेगा तो उसे डिडक्शन भी मिल जाएगा, क्योंकि डिडक्शन क्या कहता है, देखो लिस्ट कहता है चौवन किसी सब के लिए सर, सेक्शन 54 सब के लिए है। कंडीशन है आपका एसेट्स अगर हुआ लॉन्ग टर्म तो। अब तीन साल बाद जब हम घर बेचेंगे तो ऑटोमेटिक लॉन्ग टर्म है, सेक्शन 54 एक्टिवेट हो जाएगा, बोलेगा भैया तेरा लॉन्ग टर्म है तो मैं तुझे अलाउड करता हूं डिडक्शन के लिए। मैं एक बार फिर से समझा देता हूं क्वेश्चन में क्या था। सर क्वेश्चन के दो पार्ट थे इस क्वेश्चन में जो हम कर रहे हैं। एक पार्ट ये था, सिंपल सा पार्ट जो सभी बच्चों को समझ में आ गया। अगर इस घर को जो इसने खरीदा है, इस घर को इसे तीन साल तक नहीं बेचना था, अगर तीन साल के अंदर अंदर इसने बेच दिया है तो ये जो यहां माइनस किया है अगली बार उसके कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में से क्या हो जाएगा, माइनस कर दिया जाएगा। मैं यहां पे लेस कर रहा हूं, लेस कर रहा हूं मैं एग्जेम्पशन चौवन का जो हो गया इसका कैंसिल हुआ है, वो मैंने यहां माइनस कर दूंगा और उसके अकॉर्डिंग होगा। मैं कुछ केसेस बना देता हूं। Case number one, case number one, अगर वो परचेज करता, अगर वो परचेज करता, मैं पूछता जाऊंगा, बस जनरल आंसर देते जाइएगा, क्या होगा कमेंट में लिखते जाइएगा और मैं समझता जाऊंगा, मुझे बताते जाइएगा। पहले मैं इसके लिए पूछ रहा हूं, उसने घर ना खरीदा होता, घर या फिर मैं मान लेता हूं घर खरीदा है, परचेज बिफोर वन ईयर, एक साल खरीदा है पहले आठ पचास का, क्या ये चौवन के अंदर डिडक्शन ले पाएगा? मैं भी इस पॉइंट से बात कर रहा हूं, अगले पॉइंट पे नहीं आया। बताइए, एक साल पहले खरीदा आठ पचास का, क्या डिडक्शन मिलेगा? मिल जाएगा। नंबर दो, उसने खरीदा ही नहीं घर, डिपॉजिट कर दिया है in capital gain deposit account में for purchase of residential house, खरीदेगा बाद में, उसने डिपॉजिट कर दिया है, लेकिन डिपॉजिट कब करना है सर? रिटर्न फाइल करने से पहले। इस बात का भी ध्यान रखना है, रिटर्न फाइल कहीं पता चल रहा है आपने डिपॉजिट करना है बाद में कर रहे हैं। रिटर्न फाइल कहाँ है? रिटर्न फाइल कब होता है सर? हर महीने, हर साल का इकतीस सात, यानी इकतीस मार्च तक का काम है, तो इकतीस सात दो हजार बाईस तक आपको रिटर्न फाइल कर लेना पड़ेगा। और ये इंडिविजुअल के लिए, कंपनी वगैरह के लिए अलाउड, पार्टनरशिप के लिए ऐसा कोई अलाउड नहीं है। तो सर आपको रिटर्न फाइल करने से पहले जमा करवाया अगर सीजी में तो मिलेगा, तो डिडक्शन आपको मिल जाएगा। पहले बताइए सेकंड पॉइंट के अंदर डिडक्शन मिलेगा आपको, क्लियर है? क्लियर है ना? थर्ड पॉइंट मैं बोलूं अगर कि मैंने सीजी में, मैंने सीजी में करवाए जमा आठ लाख रुपए और ये करवाया इकतीस सात दो हजार बाईस को, और बाकी के मैंने दो लाख जमा करवाए सीजी में इकतीस आठ दो हजार बाईस को, इकतीस आठ दो हजार बाईस को मैंने सीजी के अंदर टोटल दस लाख रुपए जमा किए हैं। कुछ पैसे मैंने इकतीस सात को किए हैं और कुछ पैसे मैंने इकतीस आठ को किए हैं दो हजार बाईस में, यानी अगले साल। तो बताइए यहां डिडक्शन के लिए कितना एलिजिबल होगा, आठ या दस, या फिर आठ लाख उनासी, यानी eight lakh eighty nine thousand five hundred fifty five कितने डिडक्शन के लिए है? यश कह रहे हैं कि तीन लाख, सुमित आठ लाख, शोएब आठ लाख, आठ लाख, आठ लाख। सभी बच्चों का जवाब लगभग लगभग आठ लाख रुपए है, बिल्कुल सही। रिटर्न, ये सारी बातें देखो आज करवा रहा हूं, एक महीने बाद हम भूल जाते हैं, इसलिए मैंने सभी के लिए चार्ट बना दिया कि अगर एक बार समझ में आ गया तो एक बार फटाफट फटाफट पढ़ते जाओगे, अभी मैं बता दूंगा और वो आपको क्लियर होता जाएगा, ठीक है ना। तो सर यानी यहां पे डिडक्शन कितना मिलेगा, सिर्फ आठ लाख। यू आर राइट, अब यहां पे कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गया ये पॉइंट। सर इस घर को तीन सालों तक नहीं बेचना है, अगर आपने बेचा तो capital gain लगेगा, और ऑब्वियस सी बात है तीन साल के अंदर बेचोगे तो शॉर्ट टर्म capital gain लगेगा। तो यहां दस का बेचा है और आपने खरीदा कितने का था जो घर बेचा है सर, साढ़े आठ का। तो वैसे हालांकि अगर ये कंडीशन नहीं होता तो एक घर दस का बेच रहे हो, साढ़े आठ का खरीद रहे हो, तो आपका टैक्सेबल इनकम होना चाहिए डेढ़ लाख रुपए। क्योंकि ये साढ़े आठ लाख रुपए पहले आपने गवर्नमेंट से एग्जेम्पशन ले लिया था और गवर्नमेंट के रूल को तोड़ दिया, तो गवर्नमेंट ने बोला पहले वाले को करेंगे कैंसिल, यानी आपका डेढ़ लाख रुपए आपका capital gain नहीं होगा। अब हम मानेंगे पूरे दस लाख रुपए और उसके ऊपर आपसे टैक्स लेंगे। अब देखना ये वाला जो दस लाख होगा ये क्या आएगा हमारा S T C G, short term capital gain. इसके अंदर भी पॉइंट्स हैं कि सर शॉर्ट टर्म में से कुछ हिस्से के ऊपर वो बीस परसेंट लगाएगा, रेट की अभी बात नहीं कर रहा, सिर्फ और सिर्फ टैक्स की हम बात कर रहे हैं। पहले यहां तक सारी बातें क्लियर हो गई होगी तो मैं आपको फटाफट से थ्योरी पढ़ा दूं चार्ट में कि किस तरीके से रहने वाला है हमारा। यहां तक क्लियर है तो बता दीजिए। चलिए सर थ्योरी देख लें, पढ़ने का तरीका पता हो तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली आपको। सेक्शन 54, चलिए आ जाइए थ्योरी। सर एसटीसीजी क्यों लिखा? एसटीसीजी इसलिए लिखा क्योंकि ये बेच दिया इसने एक साल के अंदर अंदर, 24 महीने तक इसको होल्ड नहीं किया, इसलिए इसको शॉर्ट टर्म capital gain बोलेंगे। इसको शॉर्ट फॉर्म में मैं एसटीसीजी बोल दिया मैंने, ठीक है। नहीं, एसटीसीजी में लास्ट क्लास में बताया था शॉर्ट टर्म capital gain में इंडेक्सेशन अलाउड नहीं है क्योंकि रुपए इतना ज्यादा फ्लक्चुएट नहीं होता। अभी मैं एक बार थ्योरी दिखा दूं आपको। चलिए सर आ जाइए थ्योरी पे। 54। हाँ जी, धीरे धीरे पढ़ते जाएँगे और समझते जाएँगे, फिर एक बार दिखा दूँगा मैं सारा का सारा। होपफुली आपको क्लियर विजुअल होगा, मुझे तो यहाँ पे क्लियर है। हमने सारे सीरीज का एक ही चार्ट में कंप्लीट करा है कि जब आप capital gain रिवाइज करने बैठे हो तो एक बार में ही आपका हो जाए फटाफट से रिवीजन। सर क्या कहता है, सबसे पहले देखिए सेक्शन 54, सिर्फ इस लाइन को पढ़ेंगे, आगे वाली लाइन को कोई ध्यान नहीं देगा पढ़ने के लिए। कहता है हु कैन क्लेम, सर इसका क्लेम कौन कर सकता है? सिर्फ इंडिविजुअल और एचयूएफ। अगर कोई पार्टनरशिप ऐसा काम करता है कि मैंने घर बेच दिया तो नहीं, 7% बताए थे ना, उसमें से इंडिविजुअल और एचयूएफ को अलाउड है, बाकी किसी को अलाउड नहीं है। सर एसेट्स जो ट्रांसफर होगा कौन सा होगा? रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी होना चाहिए। एग्जाम्पल बिल्डिंग, लैंड, आपका अपर्टेंट देयर टू, जो कि डेफिनेशन 22 में गिवन था, याद है ना, सेक्शन 22 में हाउस प्रॉपर्टी किसको बोलते हैं वो होना चाहिए। Whose is come in taxable under HP, जो हाउस प्रॉपर्टी के लिए टैक्सेबल होगा वही यहाँ पे वैलिड होगा। यहाँ तक समझ में आई बात आपको? यानी सर कौन सा एसेट्स बेचना है, तो सिंपल सी बात है भाई, इतना क्यों घुमा रहा है, घर बेचना है, रहते हैं जिसमें वो।
ठीक है, आगे की कहानी क्या कहता है सर? आगे की कहानी देखें तो कहता है कि आपका क्या टाइम होना चाहिए, ट्रांसफर कब करोगे? तो कहता है पीरियड यूज पोसेशन एसेट्स कब होगा? कहता है the asset should be transfer long term capital assets, that is 24 महीने बाद वाला। ये मैंने अलग से लगा दिया ताकि आपको समझ में आ जाए। लॉन्ग टर्म कब होगा? 24 महीने के बाद वाला होना चाहिए, यानी जो आप घर बेच रहे हो वो लॉन्ग टर्म होना चाहिए। सर इसके बाद क्या कहता है? इसके बाद कहता है कि nature of capital gain sir क्या होना चाहिए? सिंपल सी बात है, long term capital gain. Sir इसके बाद क्या कहता है देखिए, एलिजिबल क्या है सर? आपको एलिजिबल का मतलब क्या है सर? आप खरीदना क्या चाहते हो, आपको खरीदना क्या है? पहले तो हो गया कौन लेगा, इंडिविजुअल। क्या बेचेगा? घर बेचेगा। कौन सा होना चाहिए? लॉन्ग टर्म होना चाहिए, ठीक है। अब सर आप किस लिए एलिजिबल है? आपको डिडक्शन लेना है, आपने बोला सर लेना है डिडक्शन, तो मैं जो बता रहा हूं वो काम करना है। आप खरीदिए रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी, आपको वेदर एक्वायर्ड एग्रीकल्चर, नहीं ये लाइन थोड़ा सा गलत हो गया, एक मिनट मैं थोड़ा सा करेक्शन कर देता हूं, जिसके पास 10 ईयर वो भी कर लेंगे। कहता है रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी एक्वायर करना है, ये लाइन नहीं है, ये लाइन नहीं है, आप भी कट कर लेना। House property construction in India if CG does not, अगर सीजी जो है capital gain वो एक्सीड नहीं होना चाहिए 2 करोड़ रुपए से, can purchase 2 residential house property. और ये हमारा फाइनेंस एक्ट 2019 में अमेंडमेंट आया था, इससे पहले आपको सिर्फ एक घर खरीदने को दिया जाता था और 2 करोड़ की लिमिट भी नहीं हुआ करता था। ये 2019 के अंदर अमेंडमेंट आया था, तो अभी तो बहुत ज्यादा हो गया, तो आपको मैंने लिख दिया है, जिसके पास पुरानी बुक होगा समझ जाएगा। यानी सर सिंपल सी बात है, एलिजिबल अगर आप डिडक्शन लेना चाहते हो तो आप क्या खरीदो सर? सिंपल सी बात है, घर खरीद लो। कितने घर खरीदो? 2 खरीद सकते हो, ऐसा नहीं 2 ही खरीदना है, 2 खरीद सकते हो या कंस्ट्रक्शन करवा लो आप। सर मैक्सिमम टाइम कितना दिया गया खरीदने के लिए? तो क्या लिखा है यहाँ पे, मैक्सिमम टाइम कितना दिया गया खरीदने के लिए? तो कहता है परचेज आपको करना है 1 year before, 2 year after date of transfer, जिस दिन बेचा गया उस दिन से, if construction for 3 year date of transfer, जिस दिन बेचा गया उस दिन से 3 साल आपको गिनने हैं। चलिए sir, quantum amount of deduction, quantum का मतलब होता है कितना डिडक्शन, कितना माइनस करना है। तो सर माइनस आपको करना है लोअर ऑफ आपका जितना भी इन्वेस्टमेंट है, न्यू एसेट्स और capital gain, capital gain और इन्वेस्टमेंट जो दोनों में से कम होगा वो माइनस कर लीजिए। जैसे कि 50 लाख रुपए का आपका capital gain है और इन्वेस्टमेंट आपका 1 करोड़ का है, तो कितना माइनस करेंगे? अगर आपका 50 लाख का capital gain है, इन्वेस्टमेंट आपका 40 लाख है, तो क्या माइनस करेंगे? 40 लाख। क्या यहां capital gain डिपॉजिट में जमा करवा सकते हैं? यस, अलाउ है। एक बार फटाफट से मैं एक ही पेज पे सारा का सारा दिखा देता हूं ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए। चलिए सर, 54 अगेन पढ़ देते हैं, who can claim, individual, asset transfer, house property, कितने टाइम, लॉन्ग टर्म, सीजी कौन सा होना चाहिए, लॉन्ग टर्म। इसके बाद देखा जाए एलिजिबल रेजिडेंशियल हाउस खरीदना है, कितने, दो मैक्सिमम खरीद सकते हो, दो करोड़ का होना चाहिए। कब खरीदना है, एक साल पहले, दो साल बाद, कंस्ट्रक्शन के लिए तीन साल, लोअर अमाउंट और capital gain डिपॉजिट। ये हमारा पूरा चौवन है। और 54 को ऐसे ही आपको जो पढ़ रहे हो, समझ रहे हो, एक पूरा एक पैराग्राफ फॉर्मेट में बुलेट पॉइंट में आपको लिख के आना होगा एग्जाम के अंदर। जो किस तरीके से लिखना वो थ्योरी भी मैंने बड़े अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। टेन ईयर में आप जाएंगे तो टेन ईयर के अंदर थ्योरी सेक्शन में सेक्शन 54 को मैंने अलग से एक्सप्लेन भी किया। ये तो चार्ट है, चार्ट के अलावा एक्सप्लेनेशन भी किया हुआ है कि कैसे आपको लिखना है, आप वहां पे मिल जाएगा आपको ये थ्योरी वाले सेक्शन में। बच्चे कह रहे हैं सर थोड़ा ब्लर हो रहा है, कोई बात नहीं, आप देख लीजिए, मैं ये पीडीएफ आपके आ, कर दूंगा अपलोड। और जिसको थोड़ा भी दिक्कत हो रहा है तो मैं क्या कर सकता हूं बताओ, क्या कर सकते हैं सर? एक काम तो कर सकते हैं, फिर वहां भी थोड़ा ब्लर ही दिखेगा, आगे काम आएगा, अभी थोड़ी देर बाद काम आएगा ये। इस पूरे को कैप्चर कर लेते हैं, फिर थोड़ा बड़ा दिखेगा आपको। ओहो, ये तो क्वेश्चन पे आ गया। चलिए, जो बच्चे कह रहे हैं ब्लर दिख रहा है, समझ में नहीं आ रहा है, उनके लिए अब आपको दिख जाएगा। क्वेश्चन दिखता है तो ये भी दिखना चाहिए, ठीक है। जो मैं विजुअल करवा सकता हूं वो मैक्स टू मैक्स दिखा देता हूं जिन बच्चों ने नहीं खरीदा। बाकी टेन ईयर ले लीजिए। बाकी जिसने किताब लिया, ऐसा नहीं है कि किताब के अंदर नहीं है, किताब के अंदर भी सेम बातें बोली गई है। क्या अब आपको क्लियर विजुअल है, देख लीजिए। 54 एक बार फटाफट पढ़ लीजिए, किसी को दिक्कत है तो ठीक, नहीं तो फिर हम अगला सेक्शन तैयार करते हैं चौवन बी। सिर्फ एक सेक्शन में बेस बनाया गया इसलिए टाइम लगा है, बाकी सेक्शन में तो प्रोविजन बताना है, फटाफट खत्म होना चालू हो जाएगा।
कह रहे बच्चे कह रहे हैं सर हर क्वेश्चन में सेक्शन चौवन का पढ़ेंगे क्या? नहीं नहीं, हर क्वेश्चन में नहीं, हर क्वेश्चन में अलग अलग रहेगा, ऐसा थोड़ी हर क्वेश्चन में चौवन का ही रहेगा। टेन ईयर आपके पास शिवदास का टेन ईयर होगा, उसके अंदर अवेलेबल है, सारे नोट्स डाले हुए हैं मैंने। शिवदास का टेन ईयर लेंगे, वो अवेलेबल है।